दुशंत चौटाला ने ये कॉंग्रिस पर जम कर सियासिवार किया खे और ये तक कह दिया कि ये चुनाव कॉंग्रिस का अंतिम चुनाव होगा साथ ही डिप्टे सीम ने सभी सीटों पर जेजपी की तैयारी पूरी होने की बात कही खे अगर कोई कर सकता तो शाइज इने लो कर सकती है आज के दिन हमने भी दस में अपनी त्यारी कर रखिए वारते जलता पार्टी वो तो जब एंडिये बैठके निड़ने लेगी और क्या शीट शेरिंग होगे उसके बाद करने निड़ने कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपना एरिया और किंग कभी नीच होगे अलाइंस तो सहमती होती है और सहमती जब बढ़ेगी तो फिर यह 19-20 जो लोग बाते करते हैं वो सारी समाप्त होकर पार्टी के मुख्या जो डिसीजन लेते हैं वरकर उस पर कुछ पर्पित करते ह नारे लगाते हैं अपने उमिद्वास आप विपक्ष में बैठे लोगों से यह तो पूछो कि चोदरी एजे सिंग चोटाला जी को ओंपरकास चोटाला जी को जब सलाखो के पीछे सीविया ने डाला था तो क्या वो तंतर ठीक थे चोदरी एजे सिंग चोटाला जी तो स् पर जेल में डान दिया और इन वाड़े केसिज में तो पैसा भी है गड़बड भी है प्रूफ भी है उसके बावजूद भी अपने आपको निर्दोस मोगते हैं यह तो मुझे लगता है चोर अपने आपको चुपाने चोरी चुपाने के लिए कामरेस के तो दो कुट सामन है एक एसर के घुट है एक बाबू बेटा घुट है और दोनों में जिस तरह के तकरार चल रहे हैं मुझे लगता है सेंट्रल लीडरिशिक भी रोक नहीं पारे हैं यह अनुतिम चुनाव कॉंगरेस का है इस चुनाव में कॉंगरेस का खात्मा पूरा है